हेलो गाईज, विलकम तो मैं चैनल लाव इस लाव तो आज की वीडियो में हम डेस्कस करेंगे सेक्शन 174 कोरम ओफ मीटिंग्स ओफ बूर्ड लास्स सेक्शन में हमने देखा था कि जो बूर्ड मीटिंग होती है वो किन कामपनी इसको करनी होती है कितनी बूर्ड मीटिंग क करनी है कितना गाप रखना फॉसंदेख नहीं करोग़े कीमिलमम आपको कितने भूसन चाहिं है को कॉशल कान्वीन करने के कंद थैज तो कोरम कितना होता है कि आच आपको वब्लमिंग अगर आपको कि general meeting में कितना था और board meeting में कितना था रोज बोल रही हूं ऐसे करते जाओगे पूरा last में आपके पास चार्ट होगा कि board meeting में क्या था general meeting में क्या था कोई confusion ने बचेगी स्टार्ट करते हैं subsection 1 से subsection 1 कहता है the quorum for a meeting of the board of a company quorum कितना होगा one third of total strength or two director whichever is higher यानि कि total strength है मानलो आपकी company में directors की nine nine का one third कितना हो गया three three और two director whichever is higher तो कितना हो गया three whichever is higher lower नहीं है higher तो कितने director आपको चाहिए three आपको तीन डारेक्टर का quorum चाहिए board meeting को convene करते हैं चेक है as per my exam and दूसरा बोलता है and participation of the directors by video conferencing और audio visual means इसने बोला कि भाई अगर कोई director पार्टिसिपेट करेगा video conferencing से या other audio visual means से शेल बी काउंटेट फॉर दे पॉर्पस ऑफ कोरम यानि कि अगर में को तीन डारेक्टर काउंट करने हैं उसमें से दो जो है वो video conferencing से आये हैं और एक जो है वो कैसे आया है audio visual means से तो क्या मैं वो हम कोरम के लिए काउंट करेंग क्या मैं उन तीन डारेक्टर को कोरम बानते हुए बोल मीटिंग कर पाएंगे येस बिलकुल कर पाएंगे क्योंकि सेक्शन ने बोल दिया कि जो भी डारेक्टर प्रेजन होगा video conferencing से या audio visual means से शेल बी काउंटेट फॉर बात समझ में आ रही है कोरम कितना है one third of total strength मतलब ज subsection 2 कहता है the continuing director may act notwithstanding any vacancy in the board बात को ध्यान से सुनना मालो आपकी गंपनी में no director थे ठीक है अब कुछ director छोड़के चले गए तो जो continuing directors बचेंगे ना वो काम करेंगे board में चीक है the continuing directors में act वो काम करेंगे notwithstanding anything any vacancy in the board चाया board में कोई भी vacancy हो वो जो continuing director है वो काम करेंगे but if and so long as their number is reduced below the quorum fixed by the act for a meeting of the board the continuing director और directors may act for the purpose of increasing the number of directors to that fixed for the quorum और of summoning a general meeting of the company and for no other purpose बात को ध्यान से सुनना example लेते हैं माल लो आपकी company में nine directors थे चीक है आपकी company में बच रहे हैं दो डारेक्टर दो डारेक्टर यानि की seven directors छोड़के चले गए अब कितने बचे दो कॉरम कितना चाहिए कॉरम कितना चाहिए एस पर लो आपको two तो चाहिए चीक है two है चल जाएगा काम माल लो वो दो में से एक और छोड़की चला गया अब कितने बचे एक बचा क्या एक डिरेक्टर से आपका कॉरम पूरा होगा नहीं होगा क्योंकि act ने subsection one ने बोल दिय या one third of the total strength or two whichever is whichever is higher तो higher है two two तो आपके पास है नहीं कितने डिरेक्टर बचे एक क्या कोरम पूरा होगा नहीं तो बोला अगर ऐसा कोई case होता है तो जो remaining director बचा है ना बचा है या remaining directors बचे है तो वो क्या करेंगे वो increase करेंगे number of directors को चीक है क्योंकि जब number of director increase होगे तभी तो आपका कोरम पूरा होगा तो जो continuing director होंगे या directors होंगे may act for the purpose of increasing the number of director यानि कि वो काम करेंगे directors को increase करने के लिए ताकि directors पूरे हों बोर्ड में फिर उसके बाद आपका कोरम बने बात समझ में आईए नॉर्मली बोल दिया कि जो continuing directors होंगे वो बोर्ड में काम करेंगे चाहे बोर्ड में कोई vacancy हो बट हो सकता है उनके काम करते में देखो जब seven directors छोड़के गए थे तब दो थे तो दो से कोरम हो रहा था सारा काम चल रहा था तब तक कोई दिक्कत ही ही ने बट जब directors छोड़के जाते जा रहे हैं जाते जा रहे हैं और आपका कोरम भी नहीं पूरा हो पारा तो जो continuing directors है ना वो कोरम को पूरा करने के लिए डारेक्टर्स को जो हैं increase करें बात समझ में हारी यह दोनों चीजों में फरक है जब तक आपका कोरम पूरा हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है अगर डारेक्टर के छोड़के जाते से जाने से जाने से जाने से उनका कोरम भी कम हो गया number of directors इतने reduce हो गए कि आपका quorum भी फूरा नहीं हो पा रहा है तो जो continuing directors है वो quorum को फूरा करने के लिए directors को increase करें चिक है अब आते हैं subsection 3 के subsection 3 कहता है where at any time the number of interested director अगर कभी भी आपकी company में interested director exceed हो जाते हैं बढ़ जाते हैं और is equal to two third of the total strength आपकी जो board की total strength है उसके two third से भी increase हो जाते हैं या two third हो जाते हैं sorry increase नहीं two third equal to two third हो जाते हैं और interested director exceed हो जाते हैं और equal to two third हो जाते हैं of total strength of board तो the number of directors who are not interested आप उन directors को देखोगे जो interested नहीं है and present at the meeting जो interested नहीं है और meeting में present है वो 2 से कम नहीं होने चाहिए वोला कि अगर कभी भी आपकी company में the number of interested director exceed हो जाते है और equal to हो जाते है two-third से two-third of the total strength से equal to or exceed होते है तो वो director जो interested नहीं है और meeting में present है वो कम से कम दो होने चाहिए shall be the quorum during such time अगर वो है दो तो हम उन्हीं दो को quorum माने एक meeting हो रही है meeting में आपके 10 डारेक्टर है 10 में से 8 जो है वो interested है और 2 जो है वो not interested है तो क्या quorum होगा पूरा बिल्कुल पूरा होगा तो कि section ने बोल दिया कि जब meeting हो रही होगी तो not interested director और not interested के सार present भी होने चाहिए meeting में interested भी नहीं है meeting में भी present है और कितने है दो है दो से कम नहीं होने चाहिए उसको हम उस time के लिए quorum मानेंगी शेल भी the quorum during such time अब आते हैं sub section 4 sub section 4 कहता है where a meeting of the board could not be held for want of quorum अगर कभी भी board meeting बुलाई quorum नहीं आया उसकी वज़े से board meeting नहीं हो पाई तो क्या होगा then unless the AOA articles of the association of the company otherwise provide जब तक कमपनी के article में कुछ और ना लिखा हो तो meeting जो होती है वो adjourn होती है अगर कभी भी board meeting बुलाई गई उसमें कोरम नहीं आया तो meeting क्या होती है adjourn, adjourn कभ होगी same day, same time, same place in the next week next week में होगी same day, same time, same place और if that day is a national holiday हो सकता है जो next week में आपका same day, same time, same place पड़े उस day में national holiday हो तो क्या होगा तो till the next succeeding day which is not a national holiday at the same time, same place यानि कि time or place change नहीं होगा अगर day national holiday होता है तो आप succeeding day बात समझ में आ रही है कभी भी board meeting में कोरम नहीं आया तो meeting जो होती है वो stand adjourn होती है जब तक आपके articles में कुछ और ना लिखा ठीक है, meeting होगी adjourn अब adjourn meeting को दुबारा कन्वीन कब करेंगे same day, same time, same place next week अगर वो day national holiday है तो succeeding day बात समझ में आई आपको शुरू से एक बाल revise करते हैं कोरम one third or two whichever is higher participation, video conferencing, audio visual means count होगा कोरम के लिए अगर continuing directors है और vacancy होने की बज़े से कोरम कम नहीं हुआ तो वो काम करेंगे कोरम कम हो जाता है तो वो increase करेंगे number of directors को इंट्रेस्टेड डारेक्टर विए डिरेक्टर विए डिरेक्टर एनी टाइम number of interested डिरेक्टर exceed हो जाते हैं और two third के बराबर हो जाते हैं तो जो interested नहीं है और meeting में present है वो दो से कम नहीं होने चाहिए उसी को हम उस time के लिए कोरम माल लेगे अगर meeting adjourn होती है कोरम की वज़े से तो अगले week होगी same day, same time, same place अगर वो same day जो है वो national holiday है तो next day होगी बात समझ में आई पूरा section 174 आपको समझ में आया तो प्रीज एक-एक section करते जाओ अपने notes रेटी करते जाओ टाबिलर फर्म में जन्रल मीटिंग, बोर्ड मीटिंग का पूरा chart बनाते जाओ लास्ट में कसम से बूर रहे हैं आपको बहुत हल्प होगी आप लोग करते जाओगे जैसे जैसे बोल रहे हैं बहुत हल्प होगी तो मिलेंगे next topic के साथ next video में तब तक के लिए बाबा थांक यू